तो ये Attention Deficiency Syndrome इसलिए हुआ है, क्यूंकि लोग जानकारियों को शिक्षा समझते हैं, तो इन्होंने बहुत कम समय में बहुत पैसा कमा लिया, लोगों को शक हुआ, अमरीकी सरकार को शक हुआ कि ये कुछ गलत कर रहे हैं, एक 12 साल का बच्चा जानता है कि वहां करोणों प्र चलेगा मैं क्या कह रहा हूँ, नई, जीवन का हर पहलू इसी तरह है न, अगर आप ध्यान नहीं देते तो आपको पता नहीं चलेगा कि आप क्या खा रहे हैं, कैसी सांस ले रहे हैं, क्या हो रहा है, बहुत से लोग फूलों की खुश्बू पर ध्यान नहीं देते, या को तो ये विकास प्रक्रिया में पीछे जाना हुआ, अगर आप बैल या भालू की तरह चलें, तो आप पीछे जा रहे हैं, आप विक्सित होकर इंसान बने हैं, इसमें लाखों साल लगे हैं, अब आपको पीछे नहीं जाना चाहिए, इंसान होने का मतलब है, इंसान के बारे म अनूठी चीज ये है कि हम वही चीजें करते हैं, जो जानवर करते हैं, बस यही है कि जो जानवर करते हैं, हम भी वही करते हैं, लेकिन हम उसे जागरुक होकर कर सकते हैं, ये बहुत बड़ा फर्क है, और किसी चीजे को जागरुकता से करना तब तक संभव नहीं होगा, जब तक आप उन चीजों पर परियाप ध्यान नहीं देते, जो आप करते हैं या नहीं करते हैं। विशेश रूप से वो चीजें, जो आप नहीं करते हैं। आपको उन पर पूरा ध्यान देना चाहिए, वरना वो आपके अंदर खुश जाएंगी। तो ये अटेंशन डेफिशन्सी सिंड्रोम इसलिए हुआ है, क्यूंकि लोग जानकारियों को शिक्षा समझते हैं। फिलहाल हमारी पूरी शिक्षा व्यवास्ता ही ऐसी हैं। आप पर जानकारी का धेर डाल देना। आप जितनी ज्यादा जानकारी का धेर लगाएंगे किसी दिमाग में या कहें कि बचपन से जानकारी डाली जाए, तो उसकी ध्यान देने की रूची उतनी ही कम हो जाएगी। क्यूंकि कुछ भी जाने बिना, जानकारी आपको एक जूटी भावना देती है कि आप सब जानते हैं। ये अब एक फैशन बन गया। आज अगर आपको एक डिनर पार्टी में अमंतरित किया गया है, तो आप गूगल पर सौ करोड आकाश गंगाओं की जानकारी ढूनते हैं। उन सभी को नंबर और नाम दे दिये गए हैं। ठीक है। वो 567BZ, वो गैलक्सी। उसके बारे में आपके पास कुछ जानकारी है। आप गूगल पर जाते हैं, दो वाके उठाते हैं, और पार्टी में जाते हैं। जो भी आपसे बात करता हैं, नमस्ते, आप कैसे हैं, आप कहते हैं, अरे क्या आप इस गैलक्सी के बारे में जानते हैं, जो करोणों प्रकाश वर्ष दूर है, जो बी-बी, ऐसा कुछ है, आप इस बारे में बात करते हैं और सभी को लगता है कि आप स्मार्ट हैं। पूरी दुनिया के साथ फिलहाल यही समस्या है, हम सूचना को बुद्धी समझने की कलिती कर रहे हैं। एक व्यापारी या कोई भी इंसान जो किसी परिस्थिती में रास्ता खोजना चाहता है, उससे बुद्धी की जरुएत है, ना कि बस सूचना की, सूचना थोड़ी उपयोगी हो सकती है, लेकिन बुद्धी ही आपको किसी विशेश स्थिती से गुजरने का एक अनूठा र एसा रास्ता जो कोई और अपना रहा है, हम सूचना को बुद्धी समझने की गलती कर रहे हैं, जब आप खुद में बहुत ज्यादा जानकारी का धेर लगा लेते हैं, तो ध्यान देना बहुत मुश्किल हो जाता है, जब आप बिलकुल ध्यान नहीं देते, जब आप में ध्यान बनाए रखने की कोई शमता नहीं होती, तो आपने अपनी बुद्धी तक पहुँचने की शमता भी खो दी है, आप बस याददाश से सूचना बाहर निकालते रहेंगे, एक सुन्दर घटना हुई, आपने एंडू कार्नगी के बारे में सुना है, जब एंडू कार फेस्बुक या ट्विटर का योग नहीं था, कि वो दो सालों में खरबपती बन जाते हैं, उन दिनों लोगों को उद्योग वगारा लगा कर पैसा कमाना पड़ता था, जिसमें दश्यक क्या पीडियां लग जाती थी, तो इन्होंने बहुत कम समय में बहुत पैसा कमा लि फिर उन्होंने पूछा कि आप इतना पैसा कमा कर इतने सफल कैसे हो गए, तब एंडू कारनगी ने बहुत ही सरल बात कही, मैं अपने मन को किसी चीज़ पर पांच मिनिट तक लगातार रख सकता हूँ, पांच मिनिट, क्या आप में से कोई भी ऐसा कर सकता है, सभी सेनिट वहाँ ज्यादातर इंसानों की यही हालत है, तो फिर वो बोले आपको अमेरिका नहीं चलाना चाहिए, तो इंसानी शमता चित नाम की एक चीज़ होती है, अंग्रेजी भाशा में सिर्फ माइंड होता है, ज्यादातर मन के यादों से जुड़े हिस्से को मन माना जाता है, योगिक सिस्टम में मन के चार मुख्य पहलू है, मैं विस्तार से नहीं बताऊंगा, लेकिन मन का यादों वाला हिस्सा सबसे कम महत्वपूर्ण है, चित, जो चेतना से जुड़ा होता है, वो सबसे महत्वपूर्ण होता है, अगर आप चित को कोई आकार दे दें, तो वो आकार हमेशा सच्चाई बनेगा, क्यूंकि इसमें जीवन बनाने वाली शक्ती है, जिसे हम शब्दों की कमी की वज़े से चेतना कह रहे हैं, वो जो जीवन का आधार है, जब आपका मन उससे जुड़ जाता है, तो आपका मन जो आकार लेता है, मन एक बादल की तरह है, आ आप उसे कोई भी आकार दे सकते हैं, आप उसे देवता बना सकते हैं, आप उसे शैतान बना सकते हैं, आप उसे पशु बना सकते हैं, आप उसे जो चाहे बना सकते हैं, ये एक आकार रहिच चीज है, तो अपने चित को आप जो आकार देते हैं, वो हमेशा दुनिया में तो यही मन का सबसे महत्व पूर्ण पहलू है ना कि यादें। एक आध्यात्मेक संभावना और आध्यात्मेक विकास में बदल सकता है। या अपने अस्तित्व के विकास में जो मुझे लगता है कि सभी को खोजना चाहिए। यही वज़ा है कि हम एक आध्यात्मेक तत्व लाने की कोशिश कर रहे हैं। सफलता असानी से मिलेगी, किसी अन्य चीज की तुलना में, क्योंकि सफलता इसलिए असान नहीं होगी, कि कोई जादू होगा, बल्कि इसलिए कि आप अपनी पूरी शमता से काम करते हैं, अगर आप आप जानते हैं, आप जानते हैं स्कूलों में तीन टांगों वाली दौड होती है, आपकी तीन टांगे होने पर भी आप धीरे भागते हैं, दो टांगों से आप तेज भागेंगे, है ना, तीन टांगों से आपको ज्यादा तेज होना चाहिए, अगर आप सिर्फ संख्याओं को देखें तो, लेकिन यह ऐसा है, ज्यादा सूचना के साथ, ज्याद आपकी नहीं हैं, उसे आप अपनी यादों से जोड़े लेते हैं और उसके आधार पर अपनी पहचान बना लेते हैं आप जितना ज्यादा वैसा करते हैं, आप उतने ही कम असरदार बनते जाते हैं लेकिन फिलहाल हमारी पूरी शिक्षा व्यवस्ता जानकारी देना है और इंटरनेट मौजूद है एक 12 साल का बच्चा जानता है कि वहां करोणों प्रकाश वर्ष दूर जो गैलक्सी है उसका नाम क्या है जो उसके लिए अच्छा नहीं है क्यूंकि ये ग्यान नहीं है ये किसी भी तरह से उपयोगी नहीं है ये बस अपनी बढ़ाई करने के काम आता है और सबसे बढ़कर ये आपकी ध्यान देने की शम्ता नश्ट कर देगा क्यूंकि ध्यान देने का आधार ये है कि आपको एहसास है कि आप इस ब्रह्मान में एक कण को भी ठीक से नहीं जानते आप एक अनू को भी पूरी तरह से नहीं जानते इसलिए आप ध्यान दे पाते हैं अगर आपको लगता है मुझे यह पता है तो आप ध्यान नहीं दे सकते जानकारी का घमंड ही आप में ध्यान देनी की कमी पैदा करता है